इस विडियो में आप सीखेंगे एक सुन्दर डिजाइनर श्रग बनाना एक श्रग बनाने के लिए आपको चाहिए एक 87 cm x 67 cm कपड़े का टुकड़ा आप आपकी पसंद के हिसाब से कोई भी फैबरिक इस्तिमाल कर सकते हैं वो लेसी हो या फरी या सीखुंस के साथ हमेशा की तरह आपको बीडिट पिंस की जरूरत पड़ेगी और आखिर में आपको चाहिए होगा एक कपड़े का फूल सजाने के लिए अब फैबरिक को उल्टा पलट लीजे छोटी साइट से शुरू करके एक चोथा एन छूट देते होए कपड़े को डबल फोल्ड कीजे ऐसे करते होए इस फोल्ड को अब बीडिट पिंस के साथ जोड कर रखे कपड़े के इस तरफ की दूसरे छोड तक पहुँचने तक ऐसा करते जाए कपड़े के दूसरी और को मोडने के लिए यही प्रक्रिया दुबारा दोहराएं दूसरे छोड पे जाते होए मोड को पिंस के साथ जोड कर रखे अब तयार किये होए कपड़े को सिलाई मशीन पर ले जाकर सुई के अंदर की मोड को अलाइन कीजे कपड़े को अलाइन करके प्रैसर फुट को नीचे लाइए. आगे जाते हुए पिंस को निकालना ना भूले. दूसरी और भी ऐसा ही कीजिए. स्टिचिस को सीधी रेखा में रखने की कोशिश करें. अब दूसरी साइट से उपर आते हुए कपड़े को टेबल पर रखे. सिले हुए कोने को मोड़िये ठाके वे केंदर में मिले. होना 90 डिक्रीज होना चाहिए और कोने सही ढंक से मैच होने चाहिए. अब दूसरी साइट भी ऐसा ही कीजिए. बाहरी पॉइंटेट कोने से अंदर की और 17 सेंटिमीटर माग कीजिए. 20 साइट मिला के कपड़े को पकड़ने के लिए उपर उठाएं. और मटीरियल को उल्टा कीजिए. चूट को मिलाने के लिए पकड़ के पिन कीजिए. सामने वाली साइट में भी ऐसा ही कीजिए. उसके बाद कपड़े को मशीन पर ले जाकर और 17 सेंटिमीटर माग से लेकर फ्लैट साइट की तरफ सिलाई कीजिए. अब पिन्स तक पहुँचने पर पिन्स को निकालना मत भूलिए. ये निर्धारत कीजिए कि आपने स्टिच को लॉक किया है. दूसरे साइट में भी ऐसा ही कीजिए. अब सिले हुए कपड़े को टेबल पर रखे. अब देखेंगे कि आपने अब तक अन से 10 सेंटिमीटर सिलाई की है. रॉए जिसको खतम करने के लिए एक चौथा इन चूट देते हुए, सीम को जोड से शुरू करते हुए सीम को खोल दीजिए. और फैबरिक को डबल फोल्ड कीजिए. मोड को सिक्यूर करने के लिए बीड़ पिन्स का इस्तमाल कीजिए. मोड के शुरूवात पॉइंट पहुँचने तक पूरे कपड़े पर ऐसा कीजिए. कपड़े को मशीन पर लगाए और उसे प्रैसर फूट एज से अलाइन कीजिए. फूट को नीचे करके सिलाई शुरू कीजिए. अन्द तक पहुँचने पर स्टिच को लॉक कीजिए. मशीन से निकाले और उसे अंदर से बाहर पलटाए. आपका श्राग अप तयार है. अगर आप थोड़ा अकर्शन जोडना चाहेंगे, तो आप एक ब्रोच को जोड सकते हैं. ताके वो और सुन्दर दिखे. रंगों और मटीरियल्स के साथ एक्स्पेरिमेंट कीजिए. आपके सर्जन शेता को बहने दीजिए. और अपने प्रियतम को ये अनुपमोफार भेट में दीजिए.